दोस्तों, आज भारत को हथियारों का एक और Mega Order मिल गया है। साथ में हमारे एमका को लेकर एक और अपडेट आ गया है। आप सभी ये बात जानते हो कि पिछले लंबे समय से अजरबैजान और तुर्की के बीच दोस्ती लगातार मजबूत होती जा रही है और तुर्की की तरफ से लगातार अजरबैजान को अपने एडवांस से एडवांस हथियार दिए जा रहे हैं, जिस कारण लगातार अजरबैजान की सेना मजबूत होती जा रही है। और अजरबैजान के इन हथियारों को काउंटर करने के लिए इस समय आर्मेनिया खूब दबाकर भारत से हथियारों को खरीदने में लगा हुआ है। पिछले साल ही आर्मेनिया की तरफ से भारत को 90 की संख्या में advance TOW artillery gun system का ऑर्डर दिया गया था। Armenia advance TOW artillery gun system को दो फेज में भारत से खरीदने वाला था और जो 90 की संख्या में आर्मेनिया की तरफ से भारत को advance TOW artillery gun system का ऑर्डर दिया गया था, ये फेज वन के तहत दिया गया था और भारत की तरफ से 90 की 90 advance TOW artillery gun system की डिलीवरी अब आर्मेनिया की सेना को कर भी दी गई है। लेकिन आज आर्मेनिया ने फेज टू के तहत भारत को छियासी की संख्या में और नई advance TOW artillery gun system का ऑर्डर दे दिया है और इस ऑर्डर की कीमत 155 मिलियन डॉलर होने वाली है। और अब आर्मेनिया वो देश बन गया है जिसने भारत से पहले ही advance TOW artillery gun system को भारी संख्या में अपनी सेना में शामिल कर लिया है। और आर्मेनिया की ये advance TOW artillery gun system आने वाले समय में आर्मेनिया की फायर पावर को 20 गुना तक बढ़ाने वाली है। और भविष्य में ये advance TOW artillery gun system Azerbaijan की सेना को बहुत ही ज्यादा भारी पड़ने वाली है। और अब बात करते हैं एमका को लेकर क्या खबर आई है। दोपहर के वीडियो में ही हमने आपको बताया था कि हमारी कैबिनेट कमेटी ऑन सिक्योरिटी की तरफ से एमका फाइटर जेट को अप्रूवल दे दिया गया है। और अब बताया ये जा रहा है कि इस अप्रूवल के बाद जो पंद्रह हजार करोड़ रुपए मिलेंगे, इन पैसों की मदद से एमका फाइटर जेट के पांच prototype को बनाकर तैयार किया जाएगा और ये पांच prototype आने वाले पांच सालों के अंदर अंदर बनकर तैयार हो पाएंगे। लेकिन अब आप ये मत सोचने लग जाना कि हमारे एमका का प्रो, प्रो पहला prototype हमको दो हज़ार उनतीस में देखने को मिलेगा। हमको हमारे एमका का पहला prototype 2026 के अंत में देखने को मिलेगा और 2027 में हमको एमका की फर्स्ट फ्लाई होते हुए दिखाई देगी। शुरू में ये प्लान किया जा रहा था कि एमका को हमारी प्राइवेट कंपनी बनाएंगी, लेकिन हमारी कोई भी प्राइवेट कंपनी एमका के prototype को बनाने के लिए आगे नहीं आई। इसीलिए अब एमका के prototype को एच ई एल, डी आर डी ओ और ए डी ए मिलकर बनाएंगे। लेकिन आपके मन में यह सवाल जरूर आ सकता है कि हमारी प्राइवेट कंपनियां एमका के prototype को बनाने के लिए क्यों तैयार नहीं हुई हैं। दरअसल इस बात के पीछे कारण यह है कि हमारी सेना जब भी किसी हथियार को खरीदती है तो हथियार की खरीद को करने से पहले हमारी सेना की तरफ से किसी भी पैरामीटर को लेकर कोई भी कॉम्प्रोमाइज नहीं किया जाता है। और कहीं ना कहीं हमारी प्राइवेट कंपनियों को यह लग रहा था कि अगर हम सही से AMCA के prototype को नहीं बना पाए तो हमारे सारे के सारे पैसे पूरी तरीके से वेस्ट हो जाएंगे, इसीलिए ही हमारी प्राइवेट कंपनियों ने AMCA के prototype को नहीं बनाया है। हमको ये डेफिनेटली फ्यूचर में देखने को मिलेगा कि हमारी प्राइवेट कंपनियों की तरफ से AMCA के प्रोडक्शन में मदद जरूर की जाए।